Hello everyone, how are you? I hope you are fine. Welcome to my channel M sadique Ali. आज हम इस वीडियो में 10 ऐसे meanings बताने वाले हैं जो कि हिंदी फेल है। वहाँ पर का आपका हिंदी बोलने का ज़रूरत ही नहीं। हिंदी बोलने में लंबा समय लग सकता है, बट इंग्लिश बोलने में आपका एक सेकेंड चंद सेकेंड लगेगा और आपका इंप्रेशन भी हो गया, आपका इंप्रेशन भी जम गया। लोग देखते ही रह जाएंगे कि आप क्या बोल के चले गए हैं। तो आज इस वीडियो में यही 10 meanings ऐसे बताने वाले हैं जो कि छोटा छोटा वर्ड्स है, लेकिन हिंदी उसका कमाल कमाल सा है। यानी उसका हिंदी जानिएगा तो लगता है बहुत बड़ा बड़ा है, लेकिन उसका हिंदी बोलने में एकदम बहुत बड़ी परेशानी हो सकता है। वो लोग अगर समझ जाएंगे तो उसे हमें, यानी वो हमें मार भी सकते हैं, एकदम लपड़ा भी सकते हैं, चपला भी सकते हैं। तो आप हिंदी में बोल करके उससे यानी मार खाना पड़े तो उससे अच्छा आप हिंदी नहीं बोल करके इंग्लिश में बोल करके वो काम कर दे। यानी कुछ ऐसे वर्ड्स है, ऐसा meanings है जो कि इंग्लिश में बोल देने से आपका इंप्रेशन झड़ जाएगा और आपको शाबाशी आकर के देगा कि वाह वाह क्या कमाल की बात बोले, लेकिन वो समझा नहीं कि उसका माने क्या होता है। तो चलिए इस वीडियो में 10 ऐसे meanings बताएंगे कि जो आपका इंप्रेशन में चार चांद लगा दे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड तक देखने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन बिल्कुल आपको वक्त पे मिल जाए। चलिए पहला वर्ड क्या है, तो पहला वर्ड है पार्डन। आप बोलेंगे पार्डन माने क्या होता है, तो आज वही चीज़ बताने वाले हैं कि पार्डन माने होता क्या है। तो आप हिंदी में बोलिएगा कृपया दोबारा कहिए, हिंदी में बोलिएगा कृपया दोबारा कहिए। कोई ऐसा बात जो बात करते वक्त नहीं हम सुन सके तो उसे हम क्या कहते हैं, कृपया दोबारा कहिए, दोबारा बोलिएगा। तो उसे को हम हिंदी में नहीं बोल करके इंग्लिश में बोलेंगे पार्डन, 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 यानी कृपया दोबारा कहिए। नेक्स्ट है एक्सक्यूज मी। ऐसा तो हम लोग सुनते भी है, एक्सक्यूज मी थोड़ा हटिएगा, एक्सक्यूज मी थोड़ा फ़ोन दीजिए, एक्सक्यूज मी वहाँ से हट जाइए, वगैरह वगैरह। ऐसा हम लोग शहरों में देखते हैं, टाउनों में, कि यानी ऐसा वर्ड्स रोज़ाना और करोड़ों बार सुनते हैं। जब हम बाहर रहते हैं तो हमेशा सुनते हैं excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. तो एक्चुअली मीनिंग होता क्या है इसका? तो इसका माने होता है माफ़ी चाहता हूँ, माफ़ करिए, आपको तकलीफ दे रहे हैं। यानी कोई आदमी आपके पास खड़े हैं और आपको वहाँ से आगे जाना है तो एक्सक्यूज मी थोड़ा साइड होइएगा, तो मतलब वहाँ हम माफ़ी चाह रहे हैं कि माफ़ कर दीजिए, आपको तकलीफ दे रहे हैं, आप वहाँ से थोड़ा हट जाइए, हमें जाने दीजिए। कोई आदमी चेयर पे बैठ के वहाँ पर से हमको उठने बोलना है, यानी कोई रिक्वेस्ट करना, छोटा माफ़ी चाहता हूँ, यानी एक्सक्यूज मी थोड़ा सा हट सकते हैं। तो यानी वहाँ पर आप माफ़ नहीं माफी नहीं मांग करके एक्सक्यूज मी का वर्ड लगा करके आपका इंप्रेशन जम गया, आपका इंप्रेशन में चार चांद लग गया। आप बोल सकते हैं एक्सक्यूज मी थोड़ा सा हट जाए, एक्सक्यूज मी थोड़ा सा वहाँ हट सकते हैं, एक्सक्यूज मी जगह दे सकते हैं, मतलब मुझे माफ़ कर दीजिए, आपको ये तकलीफ दे रहा है, कृपया हट जाए, उठ जाए, वगैरह वगैरह। तीसरा है परहैप्स मीन शायद, हो सकता है, शायद ऐसा हो सकता है। तो आप लोग या हम लोग कभी भी कुछ ऐसा बात बोल देते हैं जैसे वो कल यहाँ आएगा, तो हम लोग क्या बोलते हैं, शायद आ सकता है। तो वहां पर वो बात नहीं बोल करके इंग्लिश में बोलेंगे परहैप्स हो सकता, परहैप्स आ सकता है, कल बारिश हो सकती है, परहैप्स। इसके बाद एक और मीनिंग होता है इसका मे बी। मे बी भी सेम है शायद, यानी वो भी बोल सकते हैं। अगर वो कोई आदमी आया बोला कि कल बारिश होगी तो हम लोग वहां जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, मे बी हो सकती है, यानी मे बी बोल देंगे तो समझ जाएगा बंदा कि वो मे बी मतलब शायद। आधा यानी सही और आधा गलत है, आधा यानी 50% में है, 50% नहीं में है। तो अगला है आई सी। आई सी तो जानते ही होंगे लोग, बहुत सारे वर्ड्स में यानी इंग्लिश बोलते बोलते या हिंदी बोलते बोलते आई सी आई सी ऐसा सुनते भी होंगे। तो आई सी का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है? अच्छा तो ये बात है, अब समझा। कोई ऐसा बात होता है जो कि बोल रहा कल तुम्हें गए थे, टीवी देखे थे, मोबाइल देखे थे, बहुत सारा ये था, आपका पैसा कट गया, तो हम लोग कंफ्यूजन में होते क्या बोल रहा। आई सी मतलब अब समझे क्या बात है, अच्छा तो ये बात है। कोई आदमी आया झट से, कल तुम्हें ये आदमी काला बोल रहा था, बदसूरत बोल रहा था, बहुत ये बोल रहा था, आपको इसके वजह से आपको निहारते रहता है। आई सी, तब तो देखे कि कल वो हमसे दूर भाग रही थी, हम सोचे कि वो हमसे शर्मा रही थी, वास्तविक में हम नहाए नहीं 2-4-5 दिन से, इसलिए वो हमको देख रही थी कि गंदा है। आई सी, अब समझे। ऐसा सेंटेंस में, ऐसा सिचुएशन में आई सी बोलते हैं, मतलब अच्छा तो ये बात है, अब समझे। नेक्स्ट है शिट। अरे ये वाला नहीं रे भाई, शिट टट्टी भी होता है, जो पखाना बोलते हैं उसका माने भी शिट होता है, बट यहां शिट माने क्या होता है, सत्यानाश हो, सारा काम बिगाड़ दिया। ऐसा तो फिल्मों में भी सुनते हो, ओ शिट ओ शिट, ऐसा सुनते भी होगे, और कभी कभी आप वो बोल भी देते हो, ओ शिट क्या हो गया, मतलब आपका सत्यानाश हो।
ये काम बिगाड़ गए, यानी बिगाड़ दिए, ये काम का सत्यानाश कर दिए, ओ शिट, ये काम एकदम खराब कर दिया, बिगाड़ दिया, वैसा वो सिचुएशन में शिट बोल सकते, ओ शिट, ओ शिट, सत्यानाश हो, सारा काम बिगाड़ दिया, बिगाड़ दिया, एकदम सारा काम बिगाड़ दिया। तो ये सब वर्ड्स यानी वो सिचुएशन में बोलना है जहां पर आपको कोई ऐसा काम हो गया जहां पर यानी आपको बुरा लग गया, आपको यानी बहुत ख़राब काम हो गया, किसी के वजह से यानी गंदा हो गया, वगैरह वगैरह। नेक्स्ट है डिसअपियर। डिसअपियर माने क्या होता है? एग्जैक्ट मीनिंग डिसअपियर का मीनिंग होता है पतली गली से निकल जा। यानी किसी को ऐसा बात बोलना हो कि यानी कोई ऐसा आदमी हो, यानी कोई बच्चा आया और वो हमें यानी गाली या कुछ भी दे रहा हो कि आप ऐसे है वैसे है, डिसअपियर, ऐसा हो ऐसा हो, तो बोलेंगे क्या? डिसअपियर, जा पतली गली से निकल जा, यहां दिखना मत, कभी मत आना। तो वहां पर हम वो सिचुएशन में डिसअपियर बोलेंगे। नेक्स्ट है मूव। ऐसे तो हम लोग सुनते हैं बहुत सारा फिल्मी डायलॉग है, मूव मूव मूव, जैसे सोल्जर उल्जर सिपाही उपाही कहीं पर एकदम मतलब भीड़ भाड़ में है या कहीं जंग में है, वार में है, तो आप यानी फौजी लोग क्या बोलते हैं, मूव मूव मूव, चलो चलो चलो, यानी वो सिचुएशन में मूव, मूव मिस होता है, चलो निकलो, खिसको, जल्दी चलो, हटो, वगैरह वगैरह। नेक्स्ट है गॉट it. Got it मतलब एग्जैक्ट मीनिंग होता है समझा, समझना। तो इसका दो मीनिंग होता है, इसमें सवाल और जवाब दोनों छुपा हुआ। गॉट it जो हम बता रहे हैं, जो हम वीडियो में बता रहे हैं, गॉट it, तो मतलब क्या आप समझ चुके हैं या समझ गए, मेरी बात समझ गए हैं? और इसी में फिर जवाब है I got it, I got it. तो गॉट it मतलब दोनों हो जाता है, सवाल भी और जवाब भी। अगर आप बोर्ड पे पढ़ा रहे हैं कोई चीज, ये देखो देखो, गॉट it, situation बोलने का अलग अलग, कहीं क्वेश्चन मार्क देना पड़ेगा, कहीं फुल स्टॉप देना पड़ जाए। तो क्वेश्चन मार्क हो गया मतलब सवाल वाला गॉट it है, यानी क्या समझ गया, गॉट it, got it, समझ गया। तो वो बंदा क्या जो समझ गया वो बोलेगा I got it, मतलब मैं समझ गया, समझ चुका हूं। नेक्स्ट है, आप तो लगता रोड पे या कहीं पे, सड़कों पे या गली में, शहरों में, ज़्यादातर शहरों में हजारों बार आपके कानों में गूंजते होंगे actually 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 actually. ये एक्चुअली माने एक्चुअली का मतलब क्या होता है? तो एक्चुअली का मतलब होता है वास्तव में, वास्तविक में, असल में। अभी एक्चुअली का इस्तेमाल कहाँ करेंगे? तो नेगेटिव चीज़ के लिए।
नेगेटिव क्या होता है? कोई ऐसा दुर्घटना जो हमारे काम का ना हो। अभी हम आपसे बोले कि कल लेट क्यों आए थे, तो आपका जवाब क्या होगा? कल हम आ रहे थे, एक्चुअली मेरा पैर फिसल गया, मेरा पैर टूट गया, ये नेगेटिव हो गया। फिर बोल दिया जाए कल तुम वहां पर से यहां क्यों नहीं आया था, तो एक्चुअली कल हमारा लेट हो गया था। तो देखिए नेगेटिव है, लेट हो गया। फिर कल स्कूल क्यों नहीं आए थे? एक्चुअली कल हमारे पेट में दर्द था, एक्चुअली घर में मेरी मम्मी बीमार थी, एक्चुअली मेरे पापा बीमार थे, वगैरह वगैरह। एक्चुअली का इस्तेमाल वहीं करेंगे जहां पर नेगेटिव चीज़ वास्तविक में असल में बताना हो। असल में हम लोग वहां जा रहे थे तो असल में ये काम हो गया, वास्तविक में ये काम हो गया, वास्तव में ये काम हो गया, तो ये वाला छोड़ दें आप, उसके बजाय एक्चुअली बोल दें, बेटर है। एक्चुअली बोलेंगे आपको लोग देखते रह जाएगा, आपके बात में चार चांद लग गया। नेक्स्ट है I am done with you. I am done with you. अब इसका माने क्या होता है? तो ये कब बोला जाता है? तो ये वैसा जगह पर बोला जाता है जब कोई लवर किसी को छोड़ के भाग रहा हो, मतलब उसको ब्रेकअप कर रहा हो, उसको हमेशा के लिए छोड़ रहा हो, तो I am done with you, मैं तुमसे थक गया हूं, मैं तुमसे परेशान हो गया हूं, आज से हम दोनों कभी नहीं मिल सकते। तो वो सिचुएशन में I am done with you बोल सकते हैं। मैसेज में लिख सकते हैं, अगर आपका ब्रेकअप हो गया तो I am done with you, वो आदमी पढ़ करके चौंक जाएगा, ये क्या बात हो गया, I am done with you लिख रहा। इसका माने हुआ कि अब हम आपसे परेशान हो चुके हैं, अब हम आपसे नहीं, मतलब आप जो है हमसे नहीं संभलिएगा, आपका खर्चा नहीं उठा सकते, आपका बहुत सारा परेशानी है, आपसे हम नहीं मिलना, कतई मिलना नहीं चाहते हैं, आपसे आज हम दोनों अलग अलग दोनों यानी दुश्मन हो गए। तो वहां पर I am done with you हो गया। यही आपका 10 वर्ड्स है, जो 10 मीनिंग्स है, जो आपके बातों में, आपके यानी बोल में चार चांद लगा सकता। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा, ये वर्ड्स अच्छा लगा। आप लोग भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, हर डेली लाइफ में यूज़ में इस्तेमाल करेंगे तो आपका ज़ुबान पे बैठते जाएगा और आपका इंप्रेशन जमते जाएगा। शहरों में या ऑफिस में कहीं भी आपका ये वर्ड्स काम देता ही देगा ही देगा। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दे, शेयर करें, और कोई भी फीडबैक हो, कोई भी हमसे भी कोई त्रुटि हुई हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज।